Makar राशि के लोगों के लिए Ketu के Makar राशि में होने पर क्या होता है? जब Ketu Makar राशि वाले व्यक्तियों के लिए Makar राशि में होता है, तो यह आध्यात्मिक और भौतिक प्रभावों का मिश्रित समूह हो सकता है। Ketu वैराग्य, आध्यात्मिकता और पिछले जीवन के कर्मों का प्रतिनिधित्व करता है, जबकि Makar संरचना, अनुशासन और महत्वाकांक्षा का प्रतीक है। ये स्थिति करियर और सार्वजनिक छवि में बेचैनी की भावना पैदा कर सकती है, क्योंकि Ketu सांसारिक लक्ष्यों से वियोग का कारण बन सकता है। हालांकि, ये गहन आत्मनिरीक्षण और आध्यात्मिक विकास का अवसर भी प्रदान करता है। इस स्थिति वाले लोगों को अधिकार या कार्यस्थल की गतिशीलता में चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन यह उन्हें भौतिक इच्छाओं को त्याग कर आंतरिक शांति और संतुष्टि की ओर धकेल सकता है। यहाँ Ketu की ऊर्जा उन्हें अपने पेशेवर जीवन में वैकल्पिक रास्ते तलाशने के लिए प्रेरित कर सकती है, जिसमें संभवतः अपरंपरागत करियर या आध्यात्मिक खोज शामिल हो सकती है। महत्वाकांक्षा और वैराग्य के बीच संतुलन खोजना महत्वपूर्ण है, और ग्राउंडिंग प्रथाओं पर काम करने से Makar में Ketu के सकारात्मक पक्ष का दोहन करने में मदद मिल सकती है। कृपया अधिक जानकारी के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करें।